महा भारत के युद्ध के बाद, जब भगवान कृष्ण द्वारिका को वापस जा रहे थे, तब भगवान श्री कृष्ण ने माता कुंती से कहा, मांगो भुआ क्या मांगती हूँ? तो आपको पता है, माता कुंती ने क्या मांगा? माता कुंती ने भगवान से कहा, कि हे कृष्ण विपदह शंतुनह शश्वत, तत्र तत्र जगत गुरू, भवतो दर्शनम यत स्याद अपनर भव दर्शनम, कि यदि तुम मुझे कुछ देना चाहते हो, तो मेरे दामन को हार तूट जाए, भगवान कृष्ण ने मुस्कुराते हुए कहा, रे बुआ, ये क्या मांग रही हो, मनुष्य का जीवन तो सदा सरवदा सुख की मांग करते करते ही बीत जाता है, और तुम दुख मांग रही हो, तब मा कुंती ने कहा, कि सुख के माथे सिल पड़ी, जो पलपल नाम जपाए, कि हे क्रिष्ट, जब मेरे जीवन में दुख थे, विपत्तियां थी, तब पगपग पर तुम मेरे साथ खड़े थे, और अब सुख आते ही, तुम मुझे छोड़ कर जा रहे हो, ऐसे सुख का मैं क्या करूंगी? कहने का अर्थ है, कि जब हमारे जीवन में दुख आता है, तो हम सदेव भगवान को याद करते हैं, वो कहावत है, कि दुखों से चोट खाई नहोती, तो हरी तेरी याद आई नहोती, बस वही बात है, कि जब दुख आता है, तब हम भगवान को याद करते हैं, और सुख आते ही सबसे पहले भगवान को भूल जाते हैं। लेकिन भगती हो तुमाता कुंती जैसी। जैस रिक्रेश्न।